एक दिन संध्या के समय नेहा अपने घर के आँगन में लगे गुलाब के पौधे से फूल तोड़ने लगी, तभी उस पौधे में से आवाज़ आई।
मेरे फूल मत तोड़ो, यह समय हमारे सोने का है।
नेहा ने झटके से अपना हाथ पीछे खींच लिया और आश्चर्यचकित होकर बोली, पौधे तो निर्जीव होते हैं, वे कैसे सो सकते हैं?
नहीं बेटा, हम सजीव होते हैं। हम भी तुम्हारी तरह खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, सांस लेते हैं तथा सोते और जागते भी हैं। यदि तुम मेरे फूल को तोड़ लेती तो यह बेचारा मुरझा जाता और जल्दी ही मर भी जाता। फिर तुम इसे कूड़े के डिब्बे में डाल देती।
पर पौधे के साथ लगा रहने पर यह क्यों नहीं मुरझाता?
क्योंकि तब मैं इसे भोजन देता रहता हूँ।
क्या आप मुझे बताएँगे कि पौधे सजीव किस प्रकार होते हैं?
ज्ञात ही है कि मेरे छह भाग होते हैं जड़ें, तना, शाखाएँ, पत्ते, फूल और फल। जड़ें हमारा मुख है, जो काम तुम्हारा मुख करता है वही काम जड़ें हमारे लिए करती हैं। ये धरती से खनिज और पानी लेकर उसे तने तक पहुंचाती है। फिर यही भोजन शाखाओं, पत्तों, फूलों और फलों के रूप में एकत्र हो जाता है, जिन्हें आप लोग खाते हैं।
आप सांस कैसे लेते हो?
मेरे पत्तों में छोटे छोटे छिद्र होते हैं। वे सूर्य के प्रकाश की सहायता से अपना भोजन तैयार करते हैं। वे तुम लोगों द्वारा छोड़ी गई कार्बन डाइऑक्साइड अपने अंदर लेकर शुद्ध वायु ऑक्सीजन बाहर निकालते हैं। इस प्रकार हम वायु को शुद्ध करने का कार्य भी करते हैं। शाखाएँ भी बहुत लाभदायक हैं। तने और शाखाओं से ही हमें आकार मिलता है। इन्हीं के कारण हम सब अलग अलग दिखाई देते हैं। ये मेरे पत्तों को सूर्य की दिशा में मोड़ती रहती हैं। पेड़ों की शाखाओं में ही पक्षी पक्षी अपने घोंसले बनाकर आश्रय करते हैं। मेरे फल और फूल प्राकृतिक सौंदर्य बढ़ाने के साथ साथ मनुष्य के शरीर को स्वस्थ भी बनाते हैं। इस प्रकार तुमने देखा कि हमारा हर भाग मनुष्य के काम आता है और तुम मनुष्यों का जीवन पूर्णतः हम पर निर्भर करता है, परंतु फिर भी मनुष्य स्वार्थ के कारण हमें काटता रहता है। यदि अपने पर्यावरण को यदि अपने पर्यावरण को बचाए रखना है तो अधिक से अधिक पेड़ लगाओ। हम अपना सर्वस्व तुम्हें दान कर देंगे।